Shamli Saharanpur rail मार्ग पर विद्युतीकरण और सिग्नल कार्य पिछले तीन साल से चल रहा था। एक साल पूर्व दिल्ली से लेकर शामली तक विद्युतीकरण और सिग्नल का कार्य पूरा हो गया था। अप्रैल 2021 से शामली से टपरी तक विद्युतीकरण और सिग्नल कार्य शुरू हुआ था। पिछले माह शामली से लेकर टपरी तक विद्युतीकरण और कलर सिग्नल कार्य पूरा हो गया है। दस दिन पूर्व गत आठ फरवरी को टपरी और मनानी के बीच पाँच घंटे का ब्लॉक लेकर पाँच घंटे के ब्लॉक के दौरान टोकनलेस स्टूमेंट कार्य पूरा किया गया था। विद्युतीकरण सिग्नल कार्य पूरा होने के बाद अब उत्तर रेलवे के सुरक्षा आयुक्त शैलेश पाठक का शामली से लेकर टपरी तक निरीक्षण का इंतजार किया जा रहा है। उत्तर रेलवे के यातायात निरीक्षक सुनील धीमान ने बताया कि संरक्षा आयुक्त के शामली से लेकर टपरी तक विद्युतीकरण और सिग्नल कार्यों का निरीक्षण 11 फरवरी को होना था, जो स्थगित हो गया। जल्दी ही रेलवे के संरक्षा आयुक्त शैलेश पाठक के निरीक्षण की तिथि आ सकती है। संरक्षा आयुक्त की निरीक्षण के बाद उत्तर रेलवे के दिल्ली मंडल को ओके रिपोर्ट जाएगी, जिसके बाद Delhi Shamli Saharanpur railway मार्ग पर बिजली की ट्रेनों का संचालन शुरू हो जाएगा।